हेलो फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और baingan ki kalonji. हमने ले लिया एक प्लेट में बैंगन और आलू को। मसाले को बनाने के लिए हमने ले लिया नारियल, सिंगदाना, धनिया, मिर्ची, लहसुन। हम मिक्सी में लेके इसको पीस लेते हैं। मैंने सबको जार में खाली कर लिया, अब इसे मैं पीस लूँगी। अब उसमें हम एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक डाल देंगे। मैं नमक को डाल देती हूँ। फाइनली हमने मसाला पीस लिया, मसा, हमारा मसाला तैयार हो चुका है। और हम ये मसाले को आलू और बैंगन में फाड़ फाड़ के भर देंगे। मैं फटाफट उसे सब में भर लेती हूँ। मेरे छोटे बेटे को baingan ki kalonji बहुत पसंद है। मैं तो बनाने वाली थी बैंगन का भरता, पर उसे कलौंजी पसंद है, इसके लिए मैं कलौंजी बना रही हूँ। वो कब से इंतज़ार कर रहा है कब बनेगा। फ्रेंड्स चलिए इसमें फटाफट मैं भर के आपको दिखाती हूँ। मैंने सब में अच्छे से भर लिया है और थोड़ा मसाला हम रख देंगे और हमने गैस पे कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए। पर ध्यान रखना थोड़ा मसाला साइड में रखिएगा, वो बाद उसका काम आएगा। अब हम कढ़ाई में डालेंगे तेल। तेल को डालने के बाद उसे गर्म होने के लिए हम छोड़ देंगे। अब हम सारे बैंगन और बटाटे को इसमें खाली कर देंगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा, मैं इसे अब खाली कर लेती हूँ। मैंने सारे बैंगन और बटाटे को धीरे धीरे करके एक एक करके डाल दी हूँ। कुछ इस तरीके से आप डालिएगा जिससे हमारा बैंगन और आलू अच्छे से पक जाए। अब हम उसे ढक देंगे। दस मिनट बाद हम उसे खोलेंगे और अच्छे से चलाएंगे। ये देखो मैं खोल लेती हूँ और अच्छे से उसे मैं चला लूँगी। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि थोड़े मसाले रखे रहना साइड में। अब उसमें हम अच्छे से डाल देंगे, फिर उसे अच्छे से चलाएंगे। अब उसे हम रख देंगे ढक के दस मिनट के लिए। फ्रेंड्स हमारे दस मिनट हो चुके हैं, अब उसे हम खोलेंगे। ये देखिए हमारा पक चुका है, बहुत सुंदर और स्वादिष्ट दिख रहा है। अब उसे हम अच्छे से चला लेंगे जिससे हमारे सारे मसाले मिल जाएं, उसे अच्छे से हम चला लेंगे। मेरा छोटा बेटा बोल रहा है मम्मी जल्दी निकालो, अब सब्र नहीं हो रहा है। फ्रेंड बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए, आप सपोर्ट कीजिएगा। अब उसे हम खाली कर लेंगे। आहा, बहुत सुंदर खुशबू आ रही और बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ।